श्री महामत कहे सुनो मोमिनो, ए नलवों की बीतक, अब कहो आगे परियान की, कहूँ सो हकीकत, कहूँ सो हकीकत। मंत्रणा रामचंद्र वकील के फिरे कोई दिन। प्रणाम सुंदर साथ जी। प्राणधार आत्मसंबंधी सुंदर साथ जी, सबसे पहले तो मैं आप सबको इस स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामना देना चाहता हूं कि जिन शहीदों के योगदान के कारण आज हमारा देश स्वतंत्र है और वही स्वतंत्रता ही हमें जो उपलब्ध है उसी के कारण हम शांतिपूर्वक आनंद से बैठकर वाणी की चर्चा सुन पा रहे हैं। इसलिए जिन जिन शहीदों ने, वीरों ने योगदान दिया है उनको भी याद रखना, याद करना आवश्यक है। भले वो हमारे बीच में नहीं है, पर उनके ही त्याग का, उनके ही समर्पण का फल है जो हम इतनी सरलता से बैठकर यहाँ चर्चा सुन पा रहे हैं, जो हमें सुनने की भी आज़ादी मिली है, बोलने की भी आज़ादी मिली है, अपने अपने हिसाब से अपना आध्यात्मिक रास्ता चुनने की आज़ादी है, अन्यथा ऐसा नहीं था। यदि स्वतंत्रता नहीं मिली होती तो हम यहाँ इतने शांति से, इतने प्रेमपूर्वक बैठकर चर्चा नहीं सुन पा रहे होते। इसलिए हमें केवल आज के दिन नहीं, आज का दिन तो एक बहाना है क्योंकि आज के दिन हमें स्वतंत्रता की प्राप्ति हुई थी, पर इस स्वतंत्रता के लिए लगभग सौ वर्ष का, वैसे देखा जाए आप इतिहास देखें तो पहली जो क्रांति हुई वो अठारह सौ सत्तावन में हुई और उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता मिली, तो नब्बे वर्ष कह सकते हैं। नब्बे वर्षों के निरंतर संघर्ष से हमें यह स्वतंत्रता प्राप्त हुई है। और वैसे देखा जाए तो नब्बे वर्ष तो हमने अंग्रेज़ों के साथ स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी है। लेकिन इससे पहले से ही यूं समझ लीजिए कि भारतवर्ष लगभग 800 वर्षों तक दासता की बेड़ियों में जकड़ा हुआ था और उसके लिए जिन जिन राष्ट्रवीरों ने योगदान दिया है, हमें हमेशा उनका धन्यवाद देना चाहिए, उनके प्रति हमेशा ही कृतज्ञ रहना चाहिए। तो आप सभी सुंदर साथ को और सभी देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की बधाई देते हुए हम प्रसंग को आगे बढ़ाते हैं। अब महामती श्री लालदास जी कह रहे हैं कि पहले तो हमने ये सुना कल की चर्चा में कि किस तरह से कांजी भाई औरंगजेब के पांच प्रमुख दरबारी व्यक्तित्व के पास पत्र लेकर जाते हैं, नलवे लेके जाते हैं, शेख निजाम, शेख इस्लाम, आकिल खान, रिजवी खान और सिद्दीक फौलाद। इनमें से आकिल खान ने लेने से मना कर दिया, बाकी चारों ने पत्र तो ले लिए, पर जब जवाब मांगा तो सबने यही कहा कि ये अकेले का काम नहीं है, हम सब मिलकर के ही निर्णय करके तुम्हें बताएंगे। लेकिन दो महीने हो गए उन पत्रों का उत्तर मांगते मांगते। कांजी भाई प्रतिदिन जाते हैं, सबके घर में भटकते हैं, शाम को आकर के श्री जी को डेली रिपोर्ट देते हैं, लेकिन एक प्रतिशत भी काम नहीं बना है। तो सुंदर साथ ने सोचा कि अब कोई दूसरा उपाय निकालना चाहिए। इसके लिए सुंदर साथ रामचंद्र वकील के पास गए। इससे पहले आशाजीत वकील से मिले थे, उससे भी काम नहीं हुआ। रामचंद्र वकील के पास कुछ दिनों तक गए, वहाँ चर्चा भी बहुत सारी की, फिर भी उसमें परमधाम का कोई अंकुर नहीं था, इसलिए उसके तरफ से कोई भी सेवा नहीं मिल सकी, उसने किसी भी तरह का सहयोग नहीं दिया। फिर उद्धवदास गोड़िया नामक व्यक्ति, जो कि गंगाराम के बड़े भाई थे, उन्होंने दो दिन तक श्री जी की सेवा की और उसके बाद फिर माया में चले गए। श्री जी एक दिन दिल्ली में यमुना के किनारे टहल रहे थे रेती में, वहाँ एक सुंदरी नाम की सन्यासिनी आई और आकर के श्री जी के चरणों में प्रणाम किया, दर्शन किया, लेकिन उन्हें भी श्री जी के स्वरूप की वास्तविक पहचान नहीं हो सकी। उधर सुंदर साथ अपनी सेवा में लगे हुए हैं, कहते हैं मास दोए नलवो मिने किया गुजरान इत। दो महीने तक उस पत्र का उत्तर प्राप्त करने के प्रयास में दो महीने गुजर गए।
अब सुंदर साथ सोच रहे हैं कि किस तरह से औरंगजेब तक कयामत के जाहिर होने का संदेश या कयामत की खुशखबरी पहुंचाए जाए। इसलिए अब क्या किया, फिर बैठ के परियान को जाए दूर बैठे श्रीराज। श्री जी के साथ किसी एकांत स्थान में दूर बैठ करके, ताकि औरंगजेब के सैनिकों के नज़र में भी ना आए, ऐसे बैठ करके सुंदर साथ ने परियान किया, विचार विमर्श किया कि अब हमें क्या करना है, इन परिस्थितियों में, ऐसी परिस्थितियों में हमें क्या करना चाहिए। तो उसमें उस बैठक में दिल्ली के कुछ सुंदर साथ थे और कुछ सुंदर साथ थे जो सूरत के महाजर थे। महाजर का तात्पर्य क्या होता है? जो घर बार छोड़ करके निकले हैं, जिनके रहने का, निवास का कोई निश्चित ठिकाना नहीं था, ऐसे सुंदर साथ को यहाँ महाजर कहकर संबोधित किया है। तो कुछ बाहर के सुंदर साथ भी थे और कुछ दिल्ली के सुंदर साथ भी। सभी सुंदर साथ ने श्री जी के साथ बाग में बैठ करके विचार विमर्श किया कि किस तरह से कयामत जाहिर होने की खबर या उसका संदेश बादशाह तक पहुंचाया जाए। श्री जी ने सब सुंदर साथ को संबोधित किया। क्या कहते हैं कि एक बात दिल में लेओ तुम्हारी बीतक, श्री देवचंद्र जी तुम पर भेज दिया है हक। कहते हैं सुंदर साथ जी, आप उस बीतक को, उस घटनाक्रम को याद कीजिए कि किस तरह से श्री देवचंद्र जी के हृदय धाम में विराजमान राज जी ने आपको सारी बात बताई है। ब्रज की, रास की, जागनी की, परम धाम की सारी बातें बताई कि जागनी कैसे होनी है, किस तरह से मोहम्मद साहेब कुरान का ज्ञान लेकर के तुम्हारे अर्थात हम ब्रह्म सृष्टियों के लिए, सुंदर साथ के लिए भी आए। हमारे अलावा, ब्रह्म सृष्टियों के अलावा और कोई भी इन ग्रंथों को पढ़कर भी अक्षरातीत की पहचान नहीं कर सकता। ग्रंथ पढ़ने वाले तो बहुत हैं, वेद दर्शन उपनिषद को भी पढ़ने वाले पाठक बहुत से मिल जाएंगे, कते परंपरा के ग्रंथों को पढ़ने वाले भी बहुत से मिल जाएंगे, पर बिना तारतम्य ज्ञान के कोई भी उन रहस्यों को नहीं खोल सकता। इसलिए श्री जी कहते हैं, ए कलाम तुम बिना और न काहू खुलत, ए मेहर कादर की हुई तुमको इत। श्री जी कहते हैं कि सुंदर साथ जी, ये जो रहस्य है धर्म ग्रंथों के, ये आप लोगों के बिना किसी और से नहीं खुल सकते। ये तो राज्य की मेहर है, राज्य की अपार कृपा है कि इनके रहस्य आपसे खुल रहे हैं।
अब आगे कहते हैं, पैगाम को पहुंचावते ए क्या करे तुम। श्री जी कहते हैं कि यदि आप संदेश पहुंचाने के लिए और प्रयास करते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर लेंगे। तो सुंदर साथ कहते हैं, जो कदी भेष बदले तो डर नाही हम। यदि हमें वेशभूषा बदलनी भी पड़े तो भी हमें किसी भी प्रकार से डरना नहीं चाहिए। वेशभूषा बदलने की बात क्यों आई? क्योंकि शेख सलेमान से सुना था कि औरंगजेब हिंदू वेशभूषा वालों से नहीं मिलता है, वो बात नहीं करता है। इसीलिए उन्होंने कहा कि यदि वेशभूषा बदलनी भी पड़े तब भी हमें डरना नहीं चाहिए। जो कदी मार डारही तो हमें मरने का नहीं डर। यदि ये मुसलमान, जाहिरी मुसलमान हमें मार भी डालें तो भी मरने का हमें डर नहीं है, क्योंकि हम तो अपने धाम में, मूल घर परम धाम में जागृत हो जाएंगे। हम जागें अपने धाम में, हमको नहीं फिक्र। हमें किसी भी तरह की चिंता नहीं करनी चाहिए और न ही हमें चिंता है। जैसा कि हमने शुरुआत की, मैंने स्वतंत्रता की बात कह करके आज के प्रसंग की शुरुआत की थी। इन दोनों प्रसंगों में कुछ समानताएं हैं। कैसी समानता? देश की स्वतंत्रता के लिए भी शहीदों के मन में इसी तरह के विचार थे। देखिए, समाज में यदि महान काम करना हो, काम जितना महान होगा उसके लिए बलिदान भी उतना ही महान देना पड़ता है। जितना महान कार्य होगा, यदि छोटे से त्याग से, छोटे से बलिदान से कोई कार्य हो रहा है तो समझ लीजिए कि वो कार्य महान नहीं है। देश को स्वतंत्र करने के लिए भी लाखों शहीदों ने अपना योगदान दिया और उन शहीदों को तो ये भी नहीं पता कि ये हम तो कह रहे हैं, सुंदर साथ तो कह रहे हैं कि हम यदि मर भी जाएं तो परमधाम में जागृत हो जाएंगे। वे जो शहीद हुए उनके मन में इस तरह की भी कामना नहीं है। उनकी कामना कैसी है? देखिए, त्याग दोनों तरफ है पर कामना अलग-अलग है। शहीद ये सोच करके बलिदान हो रहे हैं कि इस जन्म में हम शहीद हो रहे हैं, हमें अगला जन्म भी भारतवर्ष में ही मिले ताकि अगला जन्म भी हम शहीद हो सके। ये उनकी सोच है।
यहाँ सुंदर साथ सोच रहे हैं कि यदि हम मर भी जाएंगे तो भी परम धाम में जागृत हो जाएंगे, पर तैयार हैं। देखिए, भगत सिंह जी यदि चाहते तो फांसी से बच सकते थे। असेंबली में बम फोड़ा था ना, बच सकते थे, पर उन्होंने क्या सोचा कि मेरे बचने से मैं अपनी बात ज़्यादा लोगों तक नहीं पहुंचा पाऊंगा, लेकिन यदि मैं मरता हूं, मेरे मरने की खबर से यदि देश में क्रांति आ जाती है, देश के युवा जागरूक हो जाते हैं, तो मुझे मरने का कोई डर नहीं है। और आज सुबह हमने पूज्य स्वामी जी से भी सुना कि भगत सिंह की माता रो रही थी जब भगत सिंह को फांसी दिया जा रहा था। तो भगत सिंह जी ने पूछा कि आप क्यों रो रहे हो? मैं इसलिए नहीं चाहता था कि आप आएँ। तो माता ने कहा कि तुम्हें फांसी हो रही, मैं इसलिए नहीं रो रही हूँ, मैं इसलिए रो रही हूँ कि मेरा यदि दूसरा बेटा होता तो मैं दूसरे बेटे को भी देश के लिए कुर्बान कर देती, बलिदान कर देती। तो ये कुर्बानी का भाव है, ये बलिदान का भाव है। देखिए, ये भाव हर किसी में नहीं हो सकता है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा, जितना महान लक्ष्य है उतना ही महान त्याग होना चाहिए। इसी संदर्भ में एक दृष्टांत से आपको ये बात समझाना चाहता हूँ। और ये दृष्टांत हमने, मुझे लगता है कि कई बार सुना है, पर जो नए लोग हैं उनके लिए दृष्टांत अत्यंत महत्वपूर्ण है। एक बार कुमारिल भट्ट नाम के एक विद्वान थे, वे कहीं इससे जा रहे थे, गुजर रहे थे, तो पास के किसी घर में से एक आवाज़ आई, किसी के रोने की आवाज़ आ रही थी, दुखी आवाज़ आ रही थी। वो बोल रही थी, किम करोमि क्व गच्छामि को वेदानुद्धारयिष्यति। मैं क्या करूं, मैं कहाँ जाऊं, वेदों का उद्धार कौन करेगा। अब यहाँ वेदों का उद्धार की बात कहाँ से आई? क्योंकि जिस समय की ये घटना है उस समय बौद्ध मत समाज में फैल रहा था। गौतम बुद्ध जी के उपदेश को वास्तविक रूप से न समझ पाने के कारण बौद्धों ने सोचा कि परमात्मा नहीं है। उन्होंने परमात्मा नहीं है इस बात को साबित करने के लिए, और जब परमात्मा ही नहीं होगा तो फिर परमात्मा की वाणी कैसे होगी, है ना। तो वेद का विरोध करने के लिए उन्होंने अपनी पूरी ऊर्जा लगा दी। और उस समय हिंदू समाज पूरी तरह से सोया हुआ था, कोई उसमें ऐसा जागरूक नहीं था जो बौद्धों के प्रचार प्रसार को रोके या उनको सही राह दिखाए कि बुद्ध कहना क्या चाह रहे थे।
गौतम बुद्ध ने कुछ ऐसे विषय हुए, जहां तक मुझे पता है सात ऐसे प्रश्न थे जिन प्रश्नों के ऊपर कभी गौतम बुद्ध ने चर्चा ही नहीं की। ऐसे प्रश्न आते थे तो वो मना ही कर देते थे, उन प्रश्नों की कभी चर्चा नहीं करते थे, जिसमें क्या ईश्वर है, ऐसे प्रश्न भी शामिल थे। तो जब इन विषयों में चर्चा ही नहीं की तो गौतम बुद्ध के अनुयायियों ने सोचा कि ईश्वर नहीं है। और वाम मार्ग उस समय अपनी चरम पर था। वाम मार्ग में बलि प्रथा, सती प्रथा, जातिगत भेदभाव। इसीलिए गौतम बुद्ध ने उस परिस्थिति को देख करके कहा कि अगर कोई परमात्मा ऐसे करने से खुश होता है, किसी जानवर की बलि देने से, किसी कमजोर प्राणी को सताने से, निरीह को सताने से खुश होता है, तो मैं ऐसे परमात्मा को नहीं मानता। अब लोगों ने इसका आधा अर्थ लिया, एक तरफा अर्थ लिया। इस वजह से धीरे धीरे देश भर में बौद्ध मत फैल रहा था और सनातनी जो तथाकथित हिंदू हैं वे निष्क्रिय हो गए, इसलिए वेदों का उद्धार करने वाला कोई नहीं था। उस माता की आवाज़ में जो करुणा थी कि मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं, वेदों का उद्धार कौन करेगा, उसे कुमारिल भट्ट ने सुना और सुन करके कहते हैं कि माता, <coughs> जब तक धरा पर, जब तक इस धरती पर कुमारिल भट्ट जीवित है, विद्यमान है, तब तक कोई भी वेदों का लोप नहीं कर सकता। मैं वेदों का उद्धार करूंगा। अब कह तो दिया, हमने भी कहा ना, तुम सदगुरु दीपक भय कियो जो आप समान, या फिर ए सुख देव ब्रह्म सृष्टि को तो मैं अंगना नार। पर जितना कहना आसान होता है, करना उतना ही मुश्किल था। हमने जितनी आसानी से कह दिया कि ये सुख देव ब्रह्म सृष्टि को, किसको दिया हमने, खुद भी तो नहीं ले पा रहे। अब कुमारिल भट्ट ने सोचा कि वचन तो दे दिया, अब पूरा कैसे करें। उन्हें वेदों का तो ज्ञान था, वैदिक सिद्धांत का ज्ञान था, पर बौद्धों के सिद्धांत के विषय में वो नहीं जानते थे। जब तक बौद्धों के सिद्धांत को नहीं जानते तब तक वो उसकी खंडनी कैसे करते। इसीलिए उन्होंने जाकर के बौद्धों के विश्वविद्यालय में प्रवेश लिया, जाकर के बौद्ध मत को समझा। कुछ वर्षों तक उन्होंने वहाँ पर पढ़ाई की और फिर उसी विश्वविद्यालय के जो प्रमुख थे उनको शास्त्रार्थ के लिए चुनौती दे दी।
अब शास्त्रार्थ में ज्ञान से तो वो जीत गए, तर्कों से उन्होंने ये साबित कर दिया, प्रमाणित कर दिया कि ईश्वर है और वेद ईश्वरीय ज्ञान है। लेकिन अब हारने वाला व्यक्ति अंतिम समय तक हाथ पैर मारता है कि किसी तरह से जीत जाए। उन्होंने कहा कि ठीक है, तुमने साबित तो कर दिया तर्कों से, पर यदि ईश्वर है और वेद ईश्वरीय ज्ञान है तो हमें प्रत्यक्ष प्रमाण दिखाओ। अब शर्त लगी कि एक पहाड़ की चोटी से वेदों को लेकर के कूदना था नीचे। बौद्ध ने कहा कि तुम वेदों को लेकर के नीचे कूदो, यदि ईश्वर है और वेद ईश्वरीय ज्ञान है तो ये तुम्हारी रक्षा करेंगे, तुम नहीं मरोगे। कुमारिल भट्ट ने वो भी स्वीकार किया। कितना विश्वास है उनको। उन्होंने वेद लिया और ये कहते हुए कि यदि ईश्वर है और वेद ईश्वरीय ज्ञान है तो ये वेद मेरी रक्षा करेंगे, ऐसा कहकर के वो कूद गए पहाड़ी से और कुछ समय के बाद में वापस भी आ गए। जब वापस आए उनको कुछ चोटें लगी थी, तो उन बौद्धिस्टों ने कहा कि देखो तुम्हें चोट लगी है, ईश्वर ने तुम्हारी रक्षा नहीं की है, इससे साबित होता है कि ईश्वर नहीं है। कुमारिल भट्ट ने कहा कि देखो ईश्वर ने तो मेरी रक्षा की, पर मेरे विश्वास में कमी थी, क्योंकि मैंने कहा था यदि वेद है, यदि ईश्वर है और वेद ईश्वरीय ज्ञान है तो यह मेरी रक्षा करेगा। ईश्वर ने मेरी रक्षा तो की, पर मेरा विश्वास उन शब्दों के आधार पर देखा जाए तो आधा अधूरा था, इसलिए मुझे चोट लगी। तो उन्होंने पहाड़ी की चोटी पर से कूदना भी स्वीकार किया, अपना समय भी लगाना स्वीकार किया। बात इतने में ख़त्म नहीं हुई, बात आगे और बढ़ी। उस समय ये नियम था कि जो व्यक्ति गुरु से द्रोह करता था उसे भूसे की आग में सुलग सुलग करके आत्मदाह करना पड़ता था। दुनिया में बहुत तरह के दर्द होते हैं, बहुत तरह के। हमें तो कांटा भी चुभता है तो हम दर्द से कराह उठते हैं। आंख में छोटी सी कीड़ी घुस जाए, छोटी सी चींटी या मच्छर घुस जाए तो हमें इतनी पीड़ा होती है कि हम दिखाते फिरते हैं कि देखो ऐसा हो गया, वैसा हो गया। थोड़ा सा सिर दर्द होता है तो भी हम उस चीज़ का बहाना बना लेते हैं। दुनिया में बहुत सारे दर्द हैं। जैसे किसी इंसान की हड्डी टूट जाए तो कितना दर्द होता है? बहुत ज़्यादा। और जहाँ तक मैंने पढ़ा है, आप सबको भी पता होगा कि माता जब बच्चे को जन्म दे रही होती है, नॉर्मल डिलीवरी की बात कर रहा हूँ मैं, सीजर की नहीं, उस समय एक हड्डी नहीं, बत्तीस हड्डियों के एक साथ टूटने पर जितना दर्द होता है उतना दर्द माता को सहन करना पड़ता है, बत्तीस हड्डियों के टूटने के बराबर दर्द को। लेकिन ये दर्द भी दुनिया में दूसरे नंबर का दर्द है, दूसरे नंबर का। पहले नंबर का दर्द कौन सा है पता है? जब व्यक्ति को जिंदा जलाया जाता है तो उसमें उससे भी पीड़ा होती है, और जलाने में तो उतनी पीड़ा होती है बताइए, तो सोचिए कि सुलग सुलग करके मरने में कितनी पीड़ा होती है। उस पीड़ा को सहन करना भी कुमारिल भट्ट ने स्वीकार किया। अब आपसे सवाल पूछता हूं मैं कि क्या कुमारिल भट्ट उस माता को पहले से जानते थे? नहीं, वो तो गली से गुजर रहे थे और जाते जाते उन्होंने सुना, उनकी आवाज़ में दुख दुख झलका, उन्होंने वचन दे दिया। लेकिन उस अनजान अनभिज्ञ माता के प्रति किए गए वचन को पूरा करने के लिए कुमारिल भट्ट ने अपना समय भी दिया, परीक्षा भी दी और फिर अग्नि परीक्षा भी दी। सिद्धांत में हरा भी दिया और भूसे की आग में सुलग सुलग करके अपनी जान भी दे दी। ये कुर्बानी है, ये समर्पण है। अब हम जिनको ये तारतम वाणी पहुंचाने की बात कर रहे हैं, जिनको जगाने की बात कर रहे हैं, जिन्हें माया से निकालने की बात कर रहे हैं, क्या हम उन्हें जानते हैं? जानते हैं ना? क्या हमारा उनके साथ कोई संबंध है? संबंध भी है। कौन सा संबंध है? परम धाम का, धाम की आत्मा का संबंध है ना। तो परम धाम की ब्रह्म सृष्टि है, ये हमें पता है। उनके साथ हमारा जो संबंध है वो भी पता है, किसको वचन दिया है वह भी पता है, सब पता है। लेकिन इसके बावजूद भी हम वो त्याग, बलिदान, समर्पण नहीं कर पा रहे। मैंने ये दृष्टांत इसलिए दिया ताकि हम सब सुंदर साथ को समझ आए कि बलिदान या समर्पण किसे कहते हैं। केवल कह देना कि हम सेवा करते हैं या फिर हमें जागनी करना चाहिए, ये समर्पण नहीं है। आप यदि इस लक्ष्य के लिए प्रयास करना चाहते हैं तो समर्पण करना ही पड़ता है, परीक्षा इसमें देनी ही पड़ती है। यदि अब तक आपको परीक्षा देने की नौबत नहीं आई है तो समझ लीजिए कि आपने कुछ किया ही नहीं है। देखिए, जो घोड़े पे चढ़ता है वो गिरता जरूर है, यदि आपके जीवन में कोई कष्ट ही नहीं आ रहा है जागनी से संबंधित, तो समझ लीजिए कि आप चुपचाप घर में बैठे हुए हैं, आपने अब तक कुछ नहीं किया है। आप जागनी के लिए रास्ते पर निकलेंगे, समाज में काम करने के लिए निकलेंगे। चूंकि समाज में पहले से ही बहुत सी मान्यताएं हैं, बहुत सी मत भिन्नताएं हैं, आपकी मान्यता को समाज स्वीकार नहीं करेगा। जिस तन में साक्षात अक्षरातीत विराजमान है, वो भी जहां जहां जाते हैं वहां चर्चा सुनने वाले लोग भी हैं, स्तुति करने वाले लोग भी हैं, ये कहने वाले कि ये तो भगवान हैं, ये कहने वाले लोग भी हैं कि इनका तो मुंह भी नहीं देखना चाहिए, ये भी कहने वाले लोग मिले मिले श्री जी को कि ये तो बड़े ठग हैं, श्री जी के लिए शब्द प्रयोग कर रहे हैं। लेकिन फिर भी श्री जी ने अपना रास्ता नहीं छोड़ा। जिन जिन लोगों की दुकानें बंद हो रही थी, उन सभी दुकानदार ने श्री जी का विरोध किया। महावीर स्वामी ज्ञान के प्रचार के लिए निकले, समाज ने उनका विरोध किया। गौतम बुद्ध वाम मार्ग का विरोध करने के लिए निकले, सत्य ज्ञान का प्रचार करने के लिए उन्हें कितनी ही बार जहर दिया गया। स्वामी दयानंद सरस्वती जी समाज की कुरीतियों का आडंबर, अंधविश्वास, पाखंड का विरोध करने निकले, उन्हें चौदह बार विष दिया गया। तो सत्य की राह, धर्म की राह त्याग, बलिदान और समर्पण से भरी हुई है। यदि आपके जीवन में किसी भी तरह के कष्ट नहीं आ रहे हैं तो समझ लीजिए कि आप अभी माया में ही हैं। आज तक समाज में ऐसा कोई महापुरुष नहीं हुआ जिसने किसी भी प्रकार के कष्ट को न सहा हो। हर महापुरुष ने अपने अपने क्षेत्र में, अपने अपने समय में समाज में क्रांति लाने के लिए अपना कुछ न कुछ न्योछावर किया है, और जिसने जितना बड़ा त्याग किया है उसने समाज में उतनी ही बड़ी क्रांति लाई है और उसका उतना ही बड़ा नाम हुआ है। यहाँ जिन सुंदर साथ की बात हो रही है, वे कह रहे हैं कि जो कदी मार डारही तो हमें मरने का नहीं डर, हमें मरने की मरने का बिल्कुल भी डर नहीं है। वाणी कहती है कि जीवते मारिए आपको शब्द पुकारत हक, जो न मरेंगे मोमिन तो क्या मरेंगे मुनाफक। ब्रह्म सृष्टि उन्हें कहा जाता है जो जीवित रहते हुए अपने आप को मार लेते हैं। यहाँ मारने का मतलब आत्महत्या से नहीं है, सुसाइड से नहीं है। मारने का तात्पर्य ये है कि मरना तो अंतिम है ना, अंतिम पड़ाव है, लेकिन हम अपने लक्ष्य की पूर्ति के लिए इस तरह से तैयार हों कि किसी ने कहा कार्यम वा साधयेयम देहम वा पातयेयम। इसका मतलब क्या है? हम जो एक कहते हैं ना डू और डाई है ना, करो या मरो बोलते हैं ना, ये संस्कृत में है कि या तो मैं कार्य सिद्ध करूंगा या फिर मर जाऊंगा, पर कुछ न कुछ तो करके ही रहूंगा। अब जागने के लिए जो पहले से ही मरने के लिए तैयार है, पहले से ही, उसे भला और किसी प्रकार का डर कैसे हो सकता है। अब जो मरने से नहीं डरता उसके रास्ते में कोई भी बाधाएं आ जाए, वो सोचेगा कि मैंने जितना सोच रखा है उससे नीचे तो अब हो नहीं सकता, इसलिए वो हर परिस्थिति के लिए तैयार होता है, वो कभी भी डरता नहीं है। तो सुंदर साथ भी इसी तरह से कह रहे हैं। कीर्तन में एक प्रकरण आता है, वैसे एक नहीं अनेकों प्रकरण है, एक चौपाई है उसमें कि आगू आशिक ऐसे कहे जो माया थे उत्पन्न, कोट बेर मासूक पर उड़ाए देवे अपना तन। इसी तरह से एक और चौपाई है समर्पण के संदर्भ में कि कुर्बानी को नाम सुन मोमिन उलसत अंग, पीछे होते जो मोमिन दौड़ लिया तीन संग। जो ब्रह्म सृष्टि हैं वे समर्पण का नाम सुनते ही दौड़ेंगे, उल्टा नहीं दौड़ेंगे। दौड़ते तो आज के लोग भी है, पर विपरीत दिशा में भागने के लिए दूरी की तरफ दौड़ते हैं, पर समर्पण करने की राह में हर कोई नहीं दौड़ पाता है। यहाँ सुंदर साथ कह रहे हैं कि हमें मरने का बिल्कुल भी डर नहीं है। ए बात सब दृढ़ करो दिल के बीच विचार, जैसा जिन उकले सो तैसा कहो करार। श्री जी कह रहे हैं कि सुंदर साथ जी, इस बात का आप अपने दिल में विचार कीजिए और जिसके हृदय में जैसी भी बात हो उन्हें आप यहाँ शांतिपूर्वक कह सकते हैं, अपनी अपनी राय दे सकते हैं। बाद में ये मत कहना कि हमसे तो पूछा नहीं गया। कुछ लोग ऐसे होते हैं संगठन में, जहां संगठन की बात आती है ना, जैसे सभा वगैरह की गई, किसी महान लक्ष्य के लिए विचार विमर्श किया गया, कुछ लोग बोलेंगे ही नहीं, चुपचाप बैठे रहेंगे और फिर जब कुछ बिगड़ जाता है तो कहेंगे हमसे पूछा होता तो, या फिर हम हमसे किसी ने पूछा ही नहीं। इस तरह की बात होती है। देखिए, दो बातें हमेशा याद रखनी चाहिए और सबको याद रखनी चाहिए। पहला ये कि भीष्म पितामह की तरह कभी भी मौन रह नहीं, मौन नहीं रहना चाहिए। भीष्म पितामह ने कोई ज्यादा पाप नहीं किया था इस तरह से, वे तो धर्म का उपदेश देने वाले थे। आप देख लीजिए महाभारत का युद्ध के पश्चात का प्रसंग, भीष्म ने ऐसे ऐसे उपदेश दे रखे हैं कि आप दंग रह जाएंगे। इतने बड़े ज्ञानी थे, उनसे कोई ऐसे पाप नहीं हुए थे। पर जो दुर्योधन कर रहा था वह अनुचित था, द्रौपदी का जो चीरहरण किया जा रहा था वह अनुचित था, पर देखते हुए भी वो मौन बने रहे, चुपचाप देखते रहे, उसका फल उन्हें मिला। तो एक बात ये कि भीष्म पितामह की तरह मौन नहीं रहना चाहिए, आवश्यकता पड़ने पर बोलना चाहिए। और दूसरा ये कि समय बीत जाने के बाद बोला गया सच झूठ ही होता है, उसमें और झूठ में कोई फर्क ही नहीं है। इसीलिए सच बोलना भी हो तो जब समय हो तभी बोल देना चाहिए, बाद में बोल देने का मतलब कुछ नहीं होता है। यदि हम बोल दें कि नहीं हम तो जानते थे पर हमने इस वजह से नहीं कहा, उस वजह से नहीं कहा, तो ऐसे सच का कोई मतलब नहीं है। अब यहाँ विचार विमर्श किया जा रहा है। श्री जी कह रहे हैं कि कोई कहेगा हमको पूछी नहीं मसलत, तिस वास्ते मैं कहत हूँ तुम जवाब करो इत। का बाद में कोई ये मत कहना कि हमसे सलाह नहीं लिया गया, इसलिए अभी जिसको जो कहना है कह लीजिए। ए तो राज के हुक्मे बैठे हैं आपन। ये जो जागनी कार्य में हम लोग बैठे हुए हैं, ये कैसे बैठे हैं? राज्य के हुक्म से। ए तो निश्चय एहज है, हक बुरा न करे मोमिन। देखिए पहले मैक्सिमम लिमिट तक गए कि मरने के लिए भी तैयार हैं, फिर कह रहे हैं कि राज्य ब्रह्म सृष्टियों का ऐसा तो नहीं होने देंगे, कभी भी राज्य ब्रह्म सृष्टि को इस तरह से मरने की नौबत तक तो नहीं पहुंचाएंगे। और दूसरा, दूसरे अपना अंकुर ये जो है सकुमार से, और सकुमार से हमारा निस्बत भी तो है, परमधाम का संबंध भी तो है। इसीलिए क्योंकि हम परमधाम में इकट्ठे बैठे हैं, हमारी परात्मा साथ में है, तो वो हमारे ऊपर इस तरह से अत्याचार तो नहीं कर सकता। इसीलिए तिस वास्ते पैगाम पहुंचावना यही किया परियान। इसीलिए सब लोगों ने मिलकर के यही निर्णय लिया यही विमर्श किया कि औरंगजेब को संदेश देना ही है, पहुंचाना ही है। सब लोगों ने ये बात आपस में ली और इसी को दिल में, हृदय में स्वीकार किया। अब कहते हैं, श्री महामती कहे ए मोमिनो, ए बीतक कही हम तुम, आगे जो मजकूर हुआ सो ए बतावे हम। अब सुंदर साथ के आपस में जो बैठक हुई थी, उस बैठक में जो बात हुई उसकी बीतक श्री लालदास जी ने सुनाई। अब आगे किस तरह से उस बैठक के आधार पर कार्य किया गया उसके विषय में बताने जा रहे हैं। अब शाम के समय तक सुंदर साथ ने बैठक की। शाम को अपने अपने घरों में वापस आ गए, अपने अपने निवास स्थान पर। और रात को जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर बैठकर सनंद की वाणी का गायन करने लग गए। इस तरह से उन्होंने नियम बना लिया था कि प्रतिदिन जाते थे रात के समय में और सनंद का गायन करते थे, ताकि कोई ऐसा हो जो इसको सुने, समझे और आकर के बातचीत करे। और उसी बातचीत में यदि कोई ऐसा व्यक्ति निकला जो औरंगजेब तक हमारा संदेश पहुंचा सके तो हम औरंगजेब से मिलेंगे, उससे बात करेंगे। इसी लक्ष्य को केंद्र में रखते हुए सुंदर साथ प्रतिदिन गायन करते हैं। कहते हैं, जोश धनी सिर ऊपर नजर नहीं संसार। सुंदर साथ के ऊपर राज्य का जोश है, इसलिए उन्हें संसार नजर ही नहीं आता है। संसार नजर ना आने का क्या तात्पर्य है? देखिए, मैंने मैंने जैसा कि पहले ही कहा <coughs> कि आप कोई भी अच्छा काम करने लग जाएंगे, पहले लोग उसका मजाक उड़ाते हैं। हर वैज्ञानिक का भी मजाक उड़ाया गया होगा, हर महापुरुष का, हर दार्शनिक का मजाक उड़ाया गया। एडिसन के विषय में आपने पढ़ा होगा। एडिसन जब स्कूल में था तो यहाँ तक कि उसके पढ़ाने वाले भी मजाक उड़ाते थे। उसके खुद के टीचर ने एडिसन की माँ को पत्र लिख करके भेजा था कि तुम्हारा बेटा कुछ नहीं कर सकता है। पर उनकी दृष्टि, एडिसन का विजन और उनका परिश्रम ऐसा था कि जहाँ तक मुझे पता है, जितने आज तक वैज्ञानिक हुए उनमें सबसे ज़्यादा आविष्कार एडिसन के नाम से है। जिस बल्ब के द्वारा हम प्रकाश प्राप्त करते हैं रात्रि में, ये बल्ब भी उनका ही आविष्कार है। ऐसे कम से कम भी सात आठ सौ आविष्कार उनके द्वारा किए गए हैं, पर सब उनका मजाक उड़ाते थे। जब टेलीफोन की बात की जा रही थी कि ऐसा यंत्र बनाएंगे कि यहाँ बैठे-बैठे कहीं दूर हम बात कर सकेंगे, लोगों ने उसका भी मजाक उड़ाया होगा। जिस जिस नए आविष्कार की बात होती, क्योंकि दुनिया को तो पता ही नहीं ना, जिन महापुरुषों की सोच, महापुरुषों का विचार जहाँ तक पहुँचता है, हर व्यक्ति की सोच वहाँ तक पहुँच नहीं सकती। इसीलिए शुरुआत में हर चीज़ का मजाक उड़ाया जाता है। अब जब हमें अध्यात्म की दिशा में आगे बढ़ना होता है तो हमें सबसे पहले तो श्री जी ने चिंतामणि जी को प्रबोध करते हुए बता दिया था कि लोक लाज मर्यादा छोड़ी तब ज्ञान पदवी पाई, अथवा जो राखे कुल वेद मर्यादा सो जिन संग करो हमारा। आपको एक बार के लिए तो लोक लज्जा के मर्यादा के बंधन को छोड़ना ही पड़ेगा। आप ये देखते रह जाएंगे कि दुनिया क्या कहेगी। एक बहुत पुराना गीत था, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, है ना। अब जब ये भी हम ही सोचने लग गए कि लोग क्या सोचेंगे तो लोग क्या सोचेंगे, सोचने का काम लोगों का है। आप सोचने का काम उन पर छोड़ दीजिए और दुनिया की तरफ ये मत देखिए कि दुनिया वाले क्या कह रहे हैं। कहते हैं नजर नहीं संसार। सुंदर साथ ये नहीं सोच रहे हैं कि ये जो जाहिरी मुसलमान है वो हमें क्या कहेंगे। और कहने वाले सिर्फ मुसलमान थोड़ी थे, मुसलमान थे वो ये कहते थे कि हिंदू होकर के कुरान पढ़ रहे हैं, हमें इनकी बात स्वीकार नहीं है, हिंदी भाषा में बात कर रहे हैं। और हिंदू कहते थे ये हिंदू होकर कुरान पढ़ रहे हैं। दोनों एक ही बात कहते थे, दोनों का देखने का नजरिया अलग था, पर दोनों की नज़र में सुंदर साथ गलत थे। लेकिन सुंदर साथ ने ये नहीं देखा, नजर नहीं संसार, निशंक चर्चा करत हैं, परवाह नहीं लगार। निश्चिंत होकर के, बिना किसी शंका के, बिना किसी डर के, बादशाह के, औरंगजेब के मुगल सल्तनत की परवाह किए बिना, उस मुगल सल्तनत की परवाह किए बिना, जिस मुगल सल्तनत से भिड़ने की ताकत उस समय प्रत्यक्ष रूप से किसी में नहीं थी, किसी में भी नहीं। जितने भी राजा विरोध करते थे, चाहे पंजाब की बात करें, चाहे महाराष्ट्र की बात करें, चाहे बुंदेलखंड की बात करें, हर स्थान के राजा गुप्त रूप से छापामार युद्ध ही करते थे। खुल करके सामने आने की हिम्मत किसी में नहीं थी। और ये सुंदर साथ सामने नहीं, उनकी छाती पर बैठ करके सनंद की वाणी का गायन कर रहे हैं, ये नहीं सोच रहे कि इसका परिणाम क्या होगा। अब इस तरह से सुंदर साथ जब प्रतिदिन जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर बैठकर सनंद का गायन करते हैं तो वहाँ नंदलाल एक व्यक्ति होते हैं जिन, जिनका काम था घंटी बजाने का। कैसी घंटी? वो टिंग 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 बजती है ना, वो वाली घंटी नहीं। पहले के समय में <coughs> आजकल की तरह तो घड़ी नहीं हुआ करती थी सबके पास, तो समय का पता कैसे चले, इसीलिए दो तीन अलग-अलग पैमाने थे समय देखने के। एक तो सूरज घड़ी सूर्य के आधार पर, लेकिन वो तो दिन में ही दिखाई पड़ता है, दिन में पता चलता है। कुछ जो है वो रेत वाली घड़ी होती थी, उससे अंदाजा लगता था कि कितना समय व्यतीत हो गया। इसी तरह से पानी वाली भी होती थी, कुछ निश्चित मात्रा में पानी डाल दिया गया और फिर वो पानी खाली हो गया तो पता चला कि एक घंटा बीता है या कितना बीता है, इस तरह से। तो प्रत्येक घंटे में घंटी बजाई जाती थी। जैसे रात्रि के एक बजे हैं तो एक बार घंटी बजाई गई, दो बजे दो बार, तीन बजे तीन बार, इस तरह से बारह बजने पर बारह बार घंटी बजाई जाती थी, ताकि जहाँ तक घंटे की आवाज़ जाए लोगों को पता चले कि इतना समय हो गया है, उसी अंदाजे से अपना अपना काम करें। तो ये कार्य करते थे नंदलाल जी। घंटी बजाने का काम करने की वजह से उन्हें नंदलाल घड़ियाल जी कहा जाता था। घड़ियाल मतलब घड़ी। तो उन्होंने अपने पूरे परिवार के साथ श्री जी से तारतम्य ज्ञान ग्रहण किया और श्री जी की पहचान की तथा श्री जी की सेवा में तत्पर हो गए। और एक राजाराम जी थे दिल्ली के, ये मेरता वाले नहीं, और अपने बेटे शिवराम के साथ प्रतिदिन श्री जी का दर्शन करने आने लग गए। उन दोनों ने, पिता पुत्र ने दोनों ने मिलकर नंदलाल घड़ियाल जी के साथ बैठ करके विचार विमर्श किया और उन्होंने सोचा कि नंदलाल जी की तो ड्यूटी मस्जिद में ही है, उन पर किसी को शक भी नहीं होगा, इन्हें कुछ पत्र लिख करके दे देते हैं जो वो मस्जिद में चिपका देंगे, फिर हर कोई देखेगा उसको और कोई ना कोई तो बादशाह तक बात पहुंचा भी देगा। इस तरह से उन्होंने योजना बनाई और उस पत्र में ये लिखा कि जो कोई भी मुसलमान हो उन सब के लिए हम ये पत्र लिख रहे हैं कि ईसारू अल्लाह का आगमन हो चुका है, उनके साथ में मोहम्मद साहब ने जो वायदा किया था वो स्वयं भी आ चुके हैं, असराफिल का आगमन हो चुका है, जबराइल आ चुका है। इसी तरह से कयामत के जितने भी निशान हैं वो सब जाहिर हो चुके हैं।
और इसको पढ़ करके भी या इसको बिना पढ़े कोई आगे नमाज पढ़ने के लिए जाएगा तो उसकी नमाज कबूल नहीं होगी और उल्टा खुदा के तरफ से लानत दिया जाएगा उनको। लानत मतलब धिक्कार दिया जाएगा। हमने हमारे सिर पर जो फ़र्ज था, कर्तव्य, उत्तरदायित्व था, उसको उतार दिया है। अब ये तुम्हारे हाथ में कि इस चिट्ठी को पढ़ करके स्वीकार करते हो या फिर इसको नज़रअंदाज करते हो। इस तरह से चिट्ठी लिखकर नंदलाल जी के हाथ में सौंप दिया। नंदलाल जी ने रात को गोंद लगा करके गुसल खाने में चिपका दिया। गुसल खाना मतलब स्नान घर समझ लीजिए, क्योंकि प्रत्येक मुसलमान नमाज पढ़ने जाने से पहले वज़ू करता है, अपने अंगों को धोता है, तो उसके लिए गुसल खाने में हर कोई जाते ही। तो सुंदर साथ ने सोचा कि हर व्यक्ति इसको पढ़ेगा। अब एक ने पढ़ा तो दूसरे को दिखाएगा, यदि किसी का ध्यान नहीं भी जा रहा होगा तो देखो देखो क्या लिखा है। और जो दीवार हमेशा खाली रहती होगी उसमें कुछ चिपकाया होगा तो सब लोग नोटिस समझ करके पढ़ ही लेंगे। इस तरह से जब सुबह हुई सब लोगों ने चिट्ठी पढ़ा और सुबह का एक प्रहर बीत गया और पहला प्रहर बीतते बीतते औरंगजेब बादशाह तक ये बात पहुंच गई कि गुसल खाने में किसी ने रुक्का चिपकाया है, चिट्ठी चिपकाई है। बादशाह तक ये जब बात पहुंची तो उसने मंगवाया अपने सैनिकों को भेज करके कि उसको सावधानी पूर्वक उखाड़ करके लेके आओ। लाए तो जैसे ही बादशाह ने पढ़ा, अब बुद्धि तो थी ही उसकी, इतनी कुटिल बुद्धि थी उसकी कि जिसने अपनी बुद्धि से, अपने छल कपट से तीनों भाइयों को मरवाया हो, अपने पिता को मरवाया हो, तो वो पढ़ते ही समझ गया कि जिसने भी ये चिट्ठी लिखी है उसने मेरे से मिलने की कोशिश बहुत की है, क्योंकि अगर उसने कोशिश नहीं की होती तो ये गुसल खाने में चिट्ठी चिपकाने की नौबत नहीं आती। अब मिलाने की जिम्मेदारी किसकी थी? शेख सलेमान की। उसने गुस्से से शेख सलेमान को बुलाया और उसको उस काम से हटा दिया और दूसरे काम में लगा दिया। बोले कि आज से ये तेरा काम नहीं है। और अब शेख निजाम का बेटा था अब्दुल्ला। शेख निजाम तो पता है बादशाह का धर्मगुरु। तो अब शेख निजाम के बेटे अब्दुल्ला को वह जिम्मेदारी दे दी जो पहले शेख सलेमान के पास थी। और उसने शेख अब्दुल्ला से ये कहा कि पूरे शहर में ढिंडोरा पिटवा दो दिल्ली में कि जिन लोगों ने ये चिट्ठी चिपकाई है, रुक्का चिपकाया है गुसल खाने में, ईदगाह के गुसल खाने में, तो वो जब बादशाह जुम्मे की नमाज के लिए जा रहे होंगे उस समय मिल सकते हैं या उस समय लिख करके अपनी बात पहुंचा सकते हैं। अब अब्दुल्ला के मन में भी पाप था, क्योंकि उसको भी पता होगा, क्योंकि उसके घर पे तो आए थे ना सुंदर साथ शेख निजाम को पत्र देने के लिए। <coughs> तो वो भी नहीं चाहता था, क्योंकि कट्टर शरीयती। उसके मन में भी ये इच्छा थी कि बादशाह तक ये लोग न पहुंच पाए, न मिल पाए, इसलिए उसने ढिंडोरा तो पिटवाया, पर उसमें संदेशा अलग ही पहुंचाया। उसने क्या कहलवाया सब सबको कि जिसके भी मन में बादशाह से कोई फरियाद करने की इच्छा है वो चिट्ठी पर लिख करके जब बादशाह जुमे की नमाज को जा रहे होंगे उस समय दे सकता है। अब दोनों बातों में कितना फर्क है। जुमे की नमाज को अब बादशाह निकला, जिस दिन तय हुआ था शुक्रवार को, बादशाह ने देखा कि यहाँ तो बहुत सारे फरियादी हैं, एक नहीं अनेक फरियादी हैं। और सुंदर साथ वहाँ लालदास और निर्मल दास भी समझ गए थे कि ये हमारे लिए ही ढिंडोरा पिटवाया गया है, तो ये दोनों भी गए अपनी फरियाद लेकर के, चिट्ठी लेकर के। उन्होंने अब्दुल्ला को वो चिट्ठी दे दी। उसने चिट्ठी देखी, वो समझ गया देखते ही कि ये चिट्ठी तो ये रुक्का चिपकाने वाले हैं, यही लोग हैं जो बादशाह से मिलना चाहते हैं। उसने चिट्ठी को फाड़ दी और अपने जेब में डाल दी। लालदास जी और निर्मल दास जी ये देख रहे थे तो वो चिल्लाने लग गए कि तुमने ऐसा क्यों किया, बादशाह ने हमारे लिए ही ढिंडोरा ढिंडोरा पिटवाया था, हम ही वो लोग हैं जिन्होंने गुसल खाने पे रुक्का चिपकवाया था। लेकिन अब भीड़ इतनी ज़्यादा थी कि इन दो लोगों की बात कोई सुन नहीं पाया। बादशाह को भी नमाज में जाने की जल्दी थी, उसने अपने घोड़े को ऐड लगाई और घोड़ा अब आगे बढ़ने लगा। ये दो सुंदर साथ लालदास जी और निर्मल दास जी भी पीछे पीछे दौड़े, लेकिन कहाँ तक दौड़ पाते। अब ये बात लालदास जी ने श्री जी को पत्र के माध्यम से भेज दिया कि श्री जी साहेब, हमने तो संदेश पहुंचाने में कोई कमी नहीं रखी थी, पर यहाँ दज्जाल का बहुत बड़ा पहरा है। दज्जाल ने इस तरह से घेर रखा है, घेरा डाला हुआ है कि हम आसानी से बादशाह तक पहुंच ही नहीं पा रहे हैं। सारी बातें उन्होंने बताई और फिर ये भी लिखा कि श्री जी साहेब, आप बिल्कुल भी चिंता मत करना, ए लड़ाई हमारी अब देखियो श्रीराज। कहते श्री जी साहेब, अब आप हमारी लड़ाई देखना, आप हमने दज्जाल की शक्ति तो अब तक देखी, पर अब हमारी लड़ाई देख लीजिए कि आपकी कृपा से आपके आशीर्वाद से अब हम संदेश देने का काम कैसे करते हैं। हम ज़रूर औरंगजेब बादशाह तक संदेश पहुंचाएंगे। हम अब धर्म के युद्ध के लिए जा रहे हैं, लड़ाई करने जा रहे हैं, आप अपने स्थान पर सावधानी पूर्वक रहना। तुम सिर पर हमारे खड़े समरथ परवरदिगार, आप सर्व सामर्थ्यवान साक्षात अक्षरातीत धामधनी हमारे सिर पर खड़े हैं, अर्थात हम पर कृपा दृष्टि बनाए हुए हैं, इसलिए हमें किसी तरह की चिंता नहीं है। और जब आप हमारे सिर पर हैं तो ये जो कट्टरपंथी शरीयती मुसलमान है ये हमारा कुछ भी नहीं कर सकते। इस तरह से लालदास जी ने चिट्ठी लिखी, कांजी भाई के हाथ से भिजवा दी। कांजी भाई जी के हाथ से पाती चिट्ठी प्राप्त करके अब श्री जी ने चिट्ठी लिखा तुरंत से, और उसमें क्या लिखा, कहते हैं तुम आकले न होइयो मैं आवत हो सिताब। आकले मतलब आप शीघ्रता मत करना, जल्दीबाजी मत करना, मैं वहां आ रहा हूं, मुझसे मिलने के बाद ही आप आगे का निर्णय लेना। मोसो मिलाप करके तुम कीजो एह काम, फिर बैठ मसलत करे एक जागा इन ठाम। पहले मैं आऊँगा, हम एकांत में बैठ करके विचार विमर्श करेंगे और उसके बाद फिर जो करना है उसका निर्णय लेंगे। अब कांजी भाई श्री जी का पत्र लेकर के आए, सुंदर साथ ने पढ़ी और फिर श्री जी की राह देखने लगे कि श्री जी जब आएंगे तो उनसे मिल करके दज्जाल से युद्ध किया जाएगा। इस तरह से अब श्री जी दूसरे दिन आए, चांदनी चौक में पहुंचे। चांदनी चौक पहुंचकर अब श्री जी सुंदर साथ से मिलते हैं और मिल करके कहते हैं अब तुम्हें क्या करना, पहुंचावने पैगाम। श्री जी ने पूछा कि अब संदेश पहुंचाने के लिए आप क्या करना चाहते हैं। जोश में भरकर सुंदर साथ ने क्या जवाब दिया, कहते हैं साथियों जवाब दिया जोश में, हम टूक टूक होवे इन काम। कि श्री जी साहब हम इस सेवा के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर करने के लिए तैयार हैं। सब कुछ टूक टूक होने का मतलब टुकड़े टुकड़े होना, लेकिन शारीरिक दृष्टि से नहीं, यहाँ सब कुछ न्योछावर करने की बात कर रहे हैं। और सुंदर साथ ने कहा कि हमें किसी भी प्रकार की फिक्र नहीं है, किसी प्रकार की चिंता नहीं है, हमें किसी से डर भी नहीं है। और हम सब सुंदर साथ से यही आग्रह करते हैं कि जिनके मन में किसी भी प्रकार की शंका है, किसी भी प्रकार का डर है, भय है, तो वो सुंदर साथ एक तरफ हो सकते हैं, पर हम औरंगजेब को संदेश देने अवश्य जाएंगे। और श्री जी से कहते हैं कि श्री जी साहब बस हमें आपसे केवल आदेश चाहिए, उसके अलावा और कुछ भी नहीं चाहिए। हमने अपना सर्वस्व निजानंद की राह में समर्पित किया है।
धर्म की सेवा के लिए समर्पित किया है। इसके अलावा हमें और कोई सूझता ही नहीं है, हमें और कुछ दिखाई नहीं पड़ता है। श्री जी ने जब सुंदर साथ का ये जोश देखा, कहते हैं जोश इनों का देख के श्रीराज भय खुशाल। श्री जी अत्यंत प्रसन्न हुए और सुंदर साथ को सांत्वना दी, दिलासा दिया। कहते हैं इनों को देखे आशिक ऊपर दीन इस्लाम, एह बख्शीश हक की ना ही और का काम। श्री जी कह रहे हैं सुंदर साथ को इन्होंने जब देखा कि ये तो धर्म की सेवा के लिए, जागनी के लिए सर्वस्व न्योछावर करने हेतु तत्पर हैं, तैयार हैं, यही वास्तव में सच्चे धर्म प्रेमी हैं। और ये जो सेवा की भावना है, ये त्याग की भावना हर किसी में नहीं होती। एह बख्शीश हक की ना ही और का काम, हर किसी से ये कार्य नहीं होता। जिस पर धनी मेहर करते हैं वही वास्तव में समर्पण कर सकता है। हम भी प्रयास करके देखें, यदि हमसे समर्पण हो पा रहा है तो समझ लीजिए कि हम पर राज्य की बहुत मेहर है। कई बार हम सोचते हैं कि हम राज्य को ये दे रहे हैं, हम राज्य को ये सौंप रहे हैं, पर वास्तविकता ये है कि हमारे पास ऐसा क्या है जो हम राज्य को दे सकते हैं। ये तो उनकी कृपा है कि हम जैसे जिनको अपनी स्वयं की भी पहचान नहीं है, उन्हें भी दूसरों की जागनी के लायक बना रहे हैं। एक किसी कवि ने कहा, तेरा तुझको सौंपते क्या लागत है मोर, मेरा मुझ में कछु नहीं जो होवत सब तोर। यहाँ हमारे पास ऐसा कुछ है ही नहीं जिस जो हम राज्य पर समर्पित कर सकें। वे हमें अपना समझ करके हमें समर्पण करने के लायक समझ रहे हैं। तो ये हमारा सौभाग्य है यदि हमसे हो पा रहा है तो। यहाँ भी यही बात कह रहे हैं कि राज्य जिन पर मेहर करते हैं वही इस तरह का समर्पण, वही इस तरह का त्याग कर पाता है, हर कोई नहीं कर पाता। अब सब सुंदर साथ समर्पण की भावना से ओतप्रोत हैं, डूबे हुए हैं। सबके अंदर एक दूसरे से बढ़कर जोश है, एक से बढ़कर एक है। और हुए मगन दीन में करत हैं हंस हंस, हंसते हुए खुल करके बात करते, उनको डर नहीं है। ये नहीं सोच रहे हैं कि हमें औरंगजेब बादशाह के पास जाना है, क्या होगा हमारा, हमारे, हमें तो मान लीजिए कि एक उदाहरण के लिए, उदाहरण केवल, आपको ये कह दिया जाए कि आपको कुछ नहीं करना, कल सुबह जा कर के sarsawa के थाने में जितने पुलिस वाले हैं उनको एक एक ब्रोशर और एक एक किताब दे करके केवल इतना कहना है कि आप लोग कृपया ये किताब पढ़ लीजिएगा और आपको जैसा लगे, अच्छा लगे, बुरा लगे, हमें फीडबैक देने के लिए इस नंबर पे फ़ोन कर लीजिएगा। इतनी बात कहने की जिम्मेदारी भी यदि आपको दी जाए तो आप रात भर नहीं सो पाएंगे कि अरे हमें डांट दिया तो, डांट के भगा दिया तो, हमारी बेइज्जती कर दी तो, हम इस तरह से सोचेंगे, एक बार नहीं दर्जनों बार सोचेंगे। यहाँ मरने के लिए जाने वाले हैं, मरने का मतलब कोई निश्चित ही नहीं है ना। औरंगजेब का तो इतिहास ही कुछ ऐसा ही था, हमने सुना ही औरंगजेब के इतिहास के बारे में। लेकिन फिर भी सुंदर साथ हंसते हुए बात कर रहे हैं, खुल करके, अंदर कोई गुमशुदा नहीं है कि हम मिल पाएंगे नहीं मिल पाएंगे, हमारा क्या होगा, कुछ नहीं सोच रहे हैं। और उन्होंने क्या किया, रसोई कर श्रीराज को अरुगाया इत, श्याम बाई राम राय कदमों लागे इन बखत। सुंदर साथ ने अपने हाथ से श्री जी को रसोई कराई, भोजन कराया। लालदास जी की पुत्री हैं श्याम बाई तथा श्यामबाई के जो पति हैं अर्थात लालदास जी के जो जमाई हैं अथवा दामाद हैं राम राय, उन दोनों ने श्री जी के चरणों में उस समय आकर के प्रणाम किया। अब उस समय सुंदर साथ के मन में इतनी प्रेम भावना है कि कोई श्री जी को अरोगाने के लिए मिठाई लेके आता है, कोई कुछ और चीज़ लेकर के आता है। इस तरह सब सुंदर साथ मिल करके श्री जी को भोजन अरोगाते हैं। कहते हैं इत खुशाल होए के रजा दई श्रीराज, जाए पधारो एकांत, अब देखो हमारा काज। सुंदर साथ क्या कह रहे हैं श्री जी साहब, अब आप यहाँ से चले जाइए, एकांत स्थान में बैठ करके विराजमान होइए और अब हमारा काम देखिए। ये अभिमान नहीं, अहंकार नहीं है, ये एक सेवा की भावना है, ये एक स्वाभिमान है कि हम कार्य करने जा रहे हैं, हम राज्य को रिझाने प्रसन्न करने जा रहे हैं, एक ब्रह्मात्मा की जागनी करने जा रहे हैं। कह रहे हैं श्री जी साहब आप एकांत में बैठिए और एकांत में बैठ करके आप सिर्फ देखते रहिए कि हम क्या करते हैं। श्री महामत कहे ए मोमिनो सुनियो एह बीतक। महामती श्री लालदास जी कह रहे हैं कि अब आगे किस तरह से धामधनी अक्षरातीत के हुक्म से सुंदर साथ औरंगजेब बादशाह के दरबार में गए, किस तरह से उन्होंने औरंगजेब को संदेश देने का प्रयास किया, उस प्रयास में सफल हुए कि असफल हुए, ये भी तक आगे बताने जा रहे हैं। अब जो अगला प्रकरण है वह है औरंगजेब से भेंट की। अब यहाँ औरंगजेब से भेंट करने के लिए देखिए पांच हजार की जमात तो पन्ना पहुंची थी, दिल्ली में इतनी संख्या नहीं होगी पर फिर भी दो ढाई हजार तो संख्या पहुंची होगी। हाँ, उनमें से अधिकांश सुंदर साथ को अनूप शहर छोड़ आए थे, फिर भी सैकड़ों सुंदर साथ दिल्ली में थे। उनमें से सभा में बैठने वाले भी काफी होंगे, श्री जी के साथ बैठकर विचार विमर्श करने वाले काफी लोग होंगे, पर जाने के लिए कितने तैयार हैं? औरंगजेब के पास जाने के लिए तैयार हैं बारह लोग। हाँ, बारह लोग तैयार होते हैं और साथ में परोक्ष रूप से उनकी सहायता करने के लिए अनंत राम, लालबाई, श्यामबाई और राम राय जैसे सुंदर साथ तैयार होते हैं। क्योंकि सब लोग दरबार में चले गए तो कोई आवश्यक कार्य होगा बाहर से किस तरह से पूरा करेंगे, इसीलिए ये कुछ सुंदर साथ, चार का नाम आया, हो सकता है इनके अलावा और कोई भी हो। ये चार सुंदर साथ बाहर से सेवा करने के लिए तैयार होते हैं, जिनका नाम आगे श्री जी ने बड़ी पत्री में लिया। उनके अलावा लालदास जी और चिंतामणि जी, ये ठट्ठा नगर से थे। दिल्ली से छह सुंदर साथ हैं, चंचल दास, गंगाराम, दयाराम, बनारसी, शेख बदल और कायम मुल्ला। कायम मुल्ला की बात को मैं विशेष रूप से कहना चाहूंगा कि इन्होंने तारतम्य भी ग्रहण नहीं किया था। उन्हें तो श्री जी ने पैसा देकर कुरान का फारसी में अनुवाद करने के लिए रखा था, लेकिन अनुवाद करते करते श्री जी के सानिध्य में रहते रहते उनको भी इस बात पर इतना ईमान हुआ, विश्वास हुआ कि वो भी औरंगजेब बादशाह तक संदेश पहुंचाने के लिए सुंदर साथ के साथ शामिल हो गए। मृत्यु का डर तो उनको भी होगा ना, अगर डर होता तो, डरना ही होता तो, क्योंकि सबसे पहले बादशाह अगर मारता तो जो मुसलमान थे उनको मारता कि चलो इनको तो पता नहीं है, तुम तो जानते थे इस तरह से, लेकिन फिर भी वो नहीं डरे। तो ये छह सुंदर साथ हुए दिल्ली के, दो ठट्ठा नगर के। फिर सोमजी भाई हैं खंबात से, खिमाई भाई है बुंदेलखंड के, उसके बाद है भीम भाई, और एक और सुंदर साथ है श्याम जी। तो इतने सुंदर साथ, कुल मिलाकर बारह सुंदर साथ हैं जो औरंगजेब के दरबार में जाने के लिए तैयार हैं। अब सीधे तो दरबार में नहीं घुस सकते, इसीलिए इन्होंने ये तय किया कि मुसलमानों का वेश तो धारण करना ही पड़ेगा, हिंदुओं के वेश से तो यही काम पहले भी किया था, यही प्रयास पहले भी किया था।
इसलिए उन्होंने मुस्लिम फ़कीरों का वेश धारण किया, मुस्लिम साधुओं का, जो सूफी फ़कीर होते हैं ना उनका। सूफी फ़कीर का वेश धारण करके जामा मस्जिद की पगथी अर्थात सीढ़ियों पर चले गए। सीढ़ियों पर जाकर सनंद की वाणी का गायन करना शुरू किया और अब इस तरह से गायन कर रहे हैं कि मस्जिद के अंदर से जो इमाम था, जो सबको इमाम जहाँ तक मुझे पता है उसको कहते हैं जो सबको आगे बढ़ करके नेतृत्व करके नमाज पढ़ाने का काम करते हैं, उनको इमाम कहा जाता है। तो उन्होंने बात सुनी और बात सुन करके आकर के सुंदर साथ से मुलाकात की। सुंदर साथ से जैसे ही मुलाकात की, उनके मुख से सनंद की वाणी सुन करके उस इमाम को लगा कि ये तो कहते हैं देखे तारा दीन के नजर करी आसमान, रहमत रहमत करके हुई हक सुभान। उसने कहा कि ये तो दीन के तारे हैं। दीन मतलब धर्म, ठीक है, यहाँ दीन में तारा दिखाने वाले मुहावरे का प्रयोग नहीं किया है। दीन जो शब्द है दीर्घ ई लगा हुआ, तो उसका अर्थ होता है धर्म। और यहाँ दीन के तारे का मतलब क्या है? ये एक मुहावरा है। जैसे हम कोई व्यक्ति हमें बहुत प्रिय होता है तो कहते हैं वो तो मेरी आंखों का तारा है। इसी तरह से दीन के तारे का मतलब है धर्म प्रेमी। तो उस इमाम ने इन सुंदर साथ को देखा कि ये तो धर्म के सच्चे प्रेमी हैं, दीन के सच्चे आशिक हैं, और इनके मुख में इतना जोश है, इनके चेहरे पर इतना जोश है। ये देख करके उसने आसमान की तरफ नज़र की, खुदा को याद करके रहमत रहमत करके उसने आशीर्वाद मांगा, कृपा मांगा कि ये खुदा इन पर रहम करना, इन पर अपनी कृपा करना। अब आगे किस तरह से उस इमाम के माध्यम से सुंदर साथ उस सुल्तान औरंगजेब से मिलते हैं, कैसी बात होती है, औरंगजेब बादशाह सुंदर साथ की बात को कितना सुनता है, कितना नज़रअंदाज करता है, किस तरह से दरबारियों के भटकाने पर सुंदर साथ को यातना दी जाती है, ये सारी बीतक सुनेंगे हम कल। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। देखे तारा दीन के नजर करी आसमान, रहमत रहमत करके हुई हक सुभान, हुई हक सुभान। बोलो श्री प्राणनाथ।